Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे हैं, तो आज हम करने माले हैं क्लास 7th मैच और exercise 1.3 जैसे की चली हुए है, question number 3 से start करते हैं, ठीक है, question number 3 भी क्या करते हैं, for any integer a, what is minus 1 multiply with a, is equal to, it means कि minus 1 की multiply अगर a के साथ करते हैं, तो इसका answer क्या आएगा, ठीक है, simple है, क्योंकि हमने खाया जैसे कि किसी भी number के अगर दो नमबर दिये गए हैं, negative हो या positive कोई नमबर हो, और उसके multiplication के rules हमने पढ़ ली है, किसी भी दो नमबर की multiply करते हैं, और दोनों ही नमबर अगर positive positive है, तो answer positive ही आएगा, first number positive है, second negative है, तो negative आएगा, first negative हो, second positive हो, तब भी negative ही आएगा, और negative negative हो, तब भी positive हाएगा, यह ध्यार लखना यह rules, ठीक है, multiplication में यह काम आएगे, तो यहाप भी क्या कहा है, कि minus 1 की multiply करने किसके साथ, A के साथ, तो A की multiply 1 के साथ कर दो, side को एगबर बूल जाओ, क्या है, तो A की multiply 1 के साथ करेंगे, तो A ही आएगा, ठीक है, और minus में है, और plus क्या जाएगा, minus जाएगा, ठीक है, तो very simple, यह आएगा, इसका answer minus A, ठीक है, यह three questions है हमारे part 2 में, question number 3 में, अब कहता है कि, इस, इन सभी numbers की multiply, अगर minus 1 के साथ करते हैं, तो product क्या आएगी, ठीक है, तो देखे, first of all करते हैं, question number 1, ठीक है, part A में, minus 22, multiply with minus 1, दो sign एक साथ हैं, तो second number को क्या करेंगे, bracket में, close करेंगे, then, minus 22 की multiply करने है, minus 1 के साथ, तो sign को भूल जी, 22 की multiply, पहले 1 के साथ कीजिए, तो 22 आएगा, अब sign को देखे, यहाँ पर minus 1 है, और यहाँ पर भी minus, so यहाँ minus है, और यहाँ पर भी minus है, और minus, minus की multiply करते हैं, ठीक है साइने, positive आता है, ठीक है, तो इन दोनों numbers की multiply करेंगे, दोनों negative हैं, तो product की आएगे, plus positive ही आएगे, ठीक है, तो यहाँ जाएगा, इस question का answer, then, आता 37, कहता है, 37 की multiply करेंगे, minus 1 के साथ, ठीक है, अब हमारी यह, कौन से number है, यह positive number है, और यह हमाँ पर negative number है, तो 37 की 1 के minus है, और 1 minus है, तो दोनों की multiply करेंगे, तो क्या आएगा, minus, तो इसके साथ भी क्या आजएगा, minus, ठीक है, hence, product of 37, multiply with minus 1, is minus 37, ठीक है, then, part C, question number 3, part C, भी कहता है, 0, अब हम करेंगे इसको, 0, multiply with minus 1, ठीक है, अब 0 के multiply किसी भी number के साथ कर लो, answer क्या आएगा, 0 ही आएगा, ठी किसी भी number की, किसी 0 के साथ product करते है, तो always product क्या आती है, 0 ही आती है, ठीक है, तो यह है, हमारी question number 3, एब करते है, question number 4, question number 4 में क्या कहता है, question number 4 को read किजिए, starting from, starting कहना है, minus 1, multiply with 5, 10, 2, कहां तक जाना, minus 1, multiply with minus 1 से, इसका minus, minus की multiply करेंगे, तो बनाएगा, कहने का मतलब, starting हमें number की करना से करनी है, minus 1, multiply with 5 से, ठीक है, और हमें कहां तक जाना है, यहां तक जाके, एक pattern बनाना है, ठीक है, तो देखे, pattern कैसे बनाएगी इसका, first step हमारा यही हो जाएगा, यहां से हमें starting point है, starting यही से करना है, minus 1, multiply with 5, it means कि minus 1 तो सेम रहेगा, अब multiply करते करते, क्योंकि यह है, आपके last number minus 1 ही दिया गया है, और कहां तक जाना है, minus 1 तक जाना है, तो it means पहले positive आएगा, उसके बास बनाएगा, negative minus 1 तक आएगा, ठीक है, तो 5 के साथ किया है, then आएगा 4 के साथ, अब देखे, minus 1 multiply with 5 करते हैं, तो answer क्या आता है, minus 5 आएगा, ठीक है, minus 1 की multiply करते है, 5 के साथ, तो answer क्या आएगा, minus 5 आएगा, और minus 1 की multiply करेंग, 4 के साथ, तो minus 4 आएगा, then minus 1 multiply with 5, 4, अब आएगा, 3, तो इसके answer आएगा, minus 3, then minus 1 multiply with 2, answer आएगा, minus 2, and minus 1 multiply with 1, minus 1 और plus 1, जार रखना, तो answer आएगा, minus 1, अब 1 आएगा, उसके बार, जैसे हमें, एक number line show करते हैं, यह 0, ठीक है, और इस side हम आगे बढ़ते हैं, तो यह आता हमरा, 1, 2, 3, आगे जाते हैं, positive number, ठीक है, और इस side हम आते हैं, तो यह आते हैं, minus के negative number, ठीक है, तो जान रखना, 5, 4, 3, 2, और 1, it means के हम यह सारे number cross कर लिए हैं, कहां तक, 1 तक आचके, अब आएगा, 0, minus 1 multiply with 0, then answer will be 0, and then 0 के बाद आएगा, minus 1, it means minus 1 multiply with minus 1, answer will be 1, because there is negative and also negative, negative negative is equal to positive, ठीक है, तो यह हमें एक pattern follow करना था, कहां तक, minus 1 to minus 1 multiply with minus 1 तक, ठीक है, तो यह आजाएगा हमारा pattern, इस question का, ठीक है, करते हैं, question number 5, question number 5 को अच्छे सरीट करना है, question number 5 में कहता है, find the product using these suitable properties, ठीक है, अब हमें इस question में property यूज करनी है, most important question of this exercise, ठीक है, देखिए, अब में यह देगा है, 26 multiply with minus 48, plus minus 48 multiply with minus 36, अब हमें इस question में, क्या अच्छो हो रहा है, कि यहां पर 2 दिये गए है, क्या, part 1 and this part 2, because with plus, ठीक है, क्योंकि यहां पर plus का sandwich में दिया गए है, अब देखिए, 26 और यहां है minus 48, अब इसमें देखिए है minus 48, अब इसमें देखिए है minus 48, अब इन दोनों पार्स में क्या है, common है, ठीक है, यह हमने इन दोनों से common ले लिया, अब देखिए, इसको bracket को लगाएंगे, और यहां से हमने 48 तो यहां common है लिया, अब यहां क्या होगा, 26 बज जाएगा, because यह पूरा common आ चुका, यहां पे 1 आ गया, ठीक है, 26 को multiply विद करेंगे तो 26 ही रहेगा, then बीच में जो की sign दिया गया है, बीच में वही sign रहेगा, अब minus 48 यहां पे आ चुका, अब यहां हमारे पास बज गया 1, multiply विद क्या है, minus 36, तो यहां पे बज गया इसके साथ, तो 1 की multiply, minus 36 के साथ तरेंगे, तो minus 36 ही रहेगा, ठीक है, और दो sign एक साथ आते हैं, तो दूसरे को हम bracket रखते हैं, ठीक है, यह तहां लगना, अब देखें, minus 48, अब bracket हटाएंगे, यहां होगा 26, plus और minus, क्या होजाएगा, minus, ठीक है, यहां 36, minus 48, यहां क्या बजएगा, 26, minus 36, minus 10, ठीक है, शोटे में से बड़ा नुमर मैनिस करेंगे, तो minus रहेगा, minus 10, आप देखें, minus, क्योंकि वीच में sign क्या है, multiply यहां लगना, ब्रेकेट से पहल है, तो मतलब इसके साथ यह नूमर, multiply है, तो 48 की 10 की साथ करेंगे, तो 480, यहां नेगीटिव है, यह नेगीटिव है, यह नेगीटिव है, दो नेगीटिव नमबर होते हैं, उनकी multiply करते हैं, तो अनसे क्या आता है, पोजिटिव आता है, तो यह हो झाएगा, इसके सेंका, आंच, ठीक है, तो इह हमारी जोधी, कोमेंब लेके करते हैं, इसमें लिक देना है, यह है, अनन यह नेगीटिव करते हैं, इसमें लिके देना हैं, कि यह ह है हमारी यह इसमें हमेरे कोई जी प्रोपटी यूज होगी, देखे गाइस, अब तीनों नमबर अलग अलग दिख रहे हैं, इसमें कोई भी नमबर हमें पर कोमन नहीं है, अब इसको देखते ही डारेक्ट मुल्टिप्लाय नहीं कर देना है, क्योंकि उपर साफ साथ लिखा गया है, कि श आज 6 में हमने पढ़ा था, कि जब इस तरह से कोई भी मुल्टिप्लाय दी गई होती है, डारेक्ट मुल्टिप्लाय दिया जाता है नमबर को, 3 या 4 नमबर हो सकते हैं, ठीक है, और अलग-अलग नमबर हों, कोई भी प्रोपटी हमें नहीं नहीं हो, तो हम उसमें क्या करत हैं, फर्स्ट और हमें क्या जार आ रहा है, अगर मैं इन दोनों नमबर को मुल्टिप्लाय करते हूं, अपस में 8 और 53 को, तो लाश्ट डिजिट देख लेना, एक बार, लाश्ट डिजिट, एट की 3 के साथ मुल्टिप्लाय करते हैं, फोर आता है, ठीक है, तो इससे हमारे मुल्टिप्लिकेशन क्या होगी, कॉम्लिकेटि हो जाएगी, तो हम इसको नहीं यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे पास 4 नहीं चाहिए, हमें लाश्ट डिजिट क्या चाहिए, जीरो चाहिए, अगर इसके साथ करते हैं, 8, 5 जा 40, ठीक है, 0 आ रहा है, ठीक है, एक ब यहां हम लिखेंगे, 53, multiply with, क्योंकि एक नमबर माइनस नहीं है, तो दो ब्रेकट ची, तो बड़ा ब्रेकट पहले लगाएंगे, 8 multiply with, minus 125, ठीक है, यह हो जाएगी हमारे associative property, using by associative property, ठीक है, आप देखें, 53, multiply with, इन दोनों नमबर्स के आपस में multiply करेंगे, ठीक है, तो इसका जाएगा, 1000, यह positive है, यह negative है, positive नमबर्स के multiply करेंगे, तो आपस में क्या आएगा, negative आएगी product, ठीक है, यह हो जाएगा इसका, minus 1000, 53 है, multiply with, क्या हमने, minus 1000 के साथ, 1000 के साथ इसकी direct multiply करेंगे, 53 है, 53 है, बन के साथ multiply करो, उसके बाद इतने भी number है, last में, इतनी 0 लगा दो, यह दिए direct इसकी multiply, then, negative है, यह positive number, यह negative number है, तो answer, negative आएगा, ठीक है, यह हो जाएगा, इस question का answer, देक है, अब करते है, पार्ट C, पार्ट C में क्या करता है, इस question को read करना, 15 multiply with minus 25, multiply with minus 4, multiply with 10, ठीक है, minus 10, sorry, ठीक है, तो अब इस question में भी हमें, last question की तरह है, बिल्लकुल अलग-अलग number दिये गए है, बट साथ की यहाँ पी number 4 दिये गए है, ठीक है, पहले वाली property कैसे यूज की थी है, वने, किनी भी दो numbers को आप से multiply करके, last digit को देखने, सिरफ पूरा number multiply नहें करके, to last digit को देखने है, जिन last digit के ऊप़ 0 आता है, multiply करने बट किनी भी दो numbers को, तो उन दोनों नमबर्स का क्या करना में पेर बढ़ा देना है ठीक है उसके बाद जो भी नमबर्स बसके उनकी साथ आफस में मल्टिप्लाई कर दे रही है तो देखी फिर्स्ट और सेगी नमबर कोई देखते हैं सिबसे पहले तो फाइफ और फाइफ है जैसे बाते लास्ट है और इसके बाद है इसके साथ 10 के साथ तो सब्हें जीन आएगा तो एक इमेस को देखी दो नमबर हमरी पास ऐसे आए हैं 15 को चाहें 4 के साथ मुल्टिप्लाई कर लो यह तो यह जिछेक्ट 0 यह आ रहिए हैं बट उसकी बाद हमें यह देखना है कि किस नमबर के साथ मु कdock च्रिपलै तो हमारे पाजाने की हैं saya और किसे भी लाएंड सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करना इजी होता है यह सकी है तो बैसे पासफ था डिचलाएंगिन को के लिख पासं मा डेंगे और वाय तो पहले हम इन नंबर को रखेंगे 25 x 4 और जिन जिन की हम पेर बना रहे हैं उसको बड़ी ब्रेक्ट में बंद रखना है क्योंकि इससे पता चलेगा कि यह ही हमारा पेर है तो नंबर बच गया है मल्टिप्लाई है सब्सक्राइब के विचे है तो 15 और मल्टिप्लाई विद माइनस 10 ठीक है अब देखे 25 की 4 के साथ मुल्टिप्लाई करेंगे 100 आएगा यह भी नेगितिव है यह भी नेगितिव है तो प्रोडेक्ट के जाएगे पोजिटिव आजए 50 ठीक है अब देखिए 15 की 1 के साथ मुल्टिप्लाई गर्गोरा रेक्ट 15 और 1 तो 15 यह रहेगा 2-0 यहां है एक यहां है तो किसे हो जाएगे 1-2 और 3 अब नबर देख लिए यह पोजिटिव नंबर है यह नेगितिव नंबर है पोजिटिव नेगितिव हो जाएगा नेग अब मैं यहां दो नंबर कोन से है 41 उन्टिप्लाई विद वन हैंडर है 2-41 है तो देखिए अगर मैं इन में से किसी एक नंबर को स्प्लीट करती हूं किसको करें-41 यह वन हैंडर 2 को देखिए 1-2 बोलने से लग रहा है कि यह हैंडर पलस है ज्यादा नहीं है तो इट मिस क नंबर को ऑंडिड़ पलस तू रखो रही है कि और इसके साथ मूल्टिप्लाइ कर देखिए यह हमारे पास कुछ एक प्रॉपर्टी बन के आ लिए है लग रहा है कुछ प्रॉपर्टी बन के आ अगही तो कि यह मारे पास मैनुस पॉपर्टी रहा है इसका मतलब की वह नं सिस्टम से करते हैं सही से अब हम करते हैं मैनिस 41 मुट्रिप्लाइब इस नमर को स्प्लिट कर सकते हैं कैसे 100 पलस टू कोई फैक्ट नहीं आना इसके उपर क्योंकि यह भी 102 है चैस को डारेक कैसे लिखेंगे 102 या 100 पलस टू एक बात अब देखिए बट हमें इसका यूज करन से हमारे पास कोण से प्रोपर्टी बन जाती है बाई यूजिंग डिस्टिप्यूटिव प्रोपर्टी डारेक डीपी निख रहे हुए ठीक है अब देखिए माइनस 41 मुल्टिप्लाइब हैंड करेंगे दैन क्योंकि हमने सिरफ इस नमर को मुल्टिप्लाइब किया है तो जो साइन बीच में दिया गया है साइन वही रहना है ठीक है साइन को चेंज नहीं कर देना अब 41 हमारा कोमन है क्योंकि इसलिए माइनस 41 की मुल्टिप्लाइब होगी 2 के साथ भी ठीक है तो यह जाएगा 41 माइनस है तो ब्रेकट में रहेगा माइनस 41 मुल्टिप्लाइब टू और यह ब्रेकट बन अब लिखना हमें य उजी डिस्टिटिबूटिव प्रोपर्टी जो कैसे उपन करेंगे मैनस 41 मुल्टिप्लाइब टू है तो मैनस 41 और हैंट के साथ मुल्टिप्लाइब मिनस 4100 बीच में साइन होगी 5 पलस अब 41 की मुल्टिप्लाइब किसके साथ 2 के साथ तो यह थालिपना यह मैनस और यह पलस है मैनस और पलस क्या उज्जेगा मैनस आएगा मुल्टिप्लाइब अब इन दोनों साइन को हमें सिंगल बनाना है तो मैनिस 4100 प्लस रहेगा और यह उज़ेगा 82 अब इन दोनों को सोल करेंगे है यह वो रूल नहीं लगेगा कि यहां पे नगीपिव भी यह doing पोजिटिव आ देगा ठीक है बट यहां कर रहे हैं माइनस 41,000 भी 82 गरेंगे तो 82 ठीक है 41,000 एंड 82 यह है इसका एक्योशन का आश्य है क्योंकि माइनस माइनस होता है तो दोनों नमबर जूड जाते हैं और sign जो होता है बड़े number के सामने जो भी sign आता है वही sign आता है इस प geme design को आशी हैर exhalgी आशी माइनस का आश्य है देखिए अब हम करते हैं question number 5 और इस question number 5 का part है e अब इस question को बढ़िए 625 multiply with minus 35 plus minus 625 multiply with 65 ठीक है अब हम यह देख रहा है कि यह number क्या है इन दोनों की multiply की गई है इन दोनों की multiply की गई है उसके बाद इन दोनों को add किया गया है तो it means नमारा यह एक first part यह हो जाएगा और second part यह हो जाएगा ठीक है अब देखिए इन दोनों numbers को rate करने पर हमी क्या दिख रहा है कोई भी एक number common show हो रहा है डारेक्ट ठीक है दिखना है ना यहां पर 625 है यहां पर 625 है तो क्यों ना है इन दोनों numbers को क्या कर लें common है common है ना दोनों के साथ multiply हो रहत है तो हम यहां पर इसको common लेते है ठीक है 625 है ठीक है अब इस first part से हमने 625 को common ले दिया है यहां पर क्या बज़िया यहां पर 1 है तो 1 की multiply करेंगे minus 35 के साथ तो यहां पर बचेगा minus 35 अब दोनों numbers के विजव जो भी sign है sign वही रहेगा sign को change नहीं कर देना है 625 यहां पर minus है और यह plus है इट मिंस हमने positive number को बाहर लिया है 625 तो इट मिंस यहां पर number हमारे पास बचता है minus 1 ठीक है और minus 1 की multiply जब 65 के साथ करते है तो आज से क्या आता है minus 65 आता है वही ध्यान रखना ठीक है यह ठान रखना है कि यहां पर हमने sign क्या लिया है इस यहां पर positive number को बाहर लिया है यहां negative number है तो यहां पर 625 फे negative 1 बचेगा ठीक है अब इन bracket को हमें क्या कर देना है open कर देना है देखें कैसे करेंगे 625 यहां दो sign एक साथ है तो दोनों को एक sign बनाना है कैसे minus 35 यह पला से minus है तो minus हो जाएगो अब 65 ठीक है 625 अब रेकर से बाहर नमबर है इसमेंज कि अंदर के नमबर के साथ इसका multiply होगा और दोनों नमबर क्या है minus minus है इसमेंज दोनों नमबर add हो जाएंगे और add होके sign हमेंसा क्या बचिक आगया आएगा इसका negative आएगा अब इन दोनों को add कर देना है एड दे रहेंगे तो क्या बंड़ा है वन हैंडर ठीक है अब वन हैंडर की multiply कर देनी है 625 के साथ और 625 multiply with हैंडर है तो तो 0 के साथ है बचाएंगे और यह positive नमबर है और यह negative नमबर है positive और negative है तो answer क्या आएगा नेगिटिव आएगा तो यह जाएगा इस question का answer देखेंगे अब मेंगाते question number 5 का part f पे आगे पार्ट f में क्या कहता है 7 multiply with 50 minus 2 ठीक है अगर आपको यह नमबर नहीं दिया गया है इट मेंस कि मैं roughly हम समझने एक बार कि 7 multiply with इसका मतलब यह दिया गया है कि 7 की multiply 48 के साथ करने है ठीक है और इस को हमें direct नहीं अगर किसी भी property क यूज करके करना है तो हम इसको इस तरह से लिखके और इसको हमें property बना देंगे जो कौन सी property होगी distributed property होगी ठीक है 7 multiply with 48 लिख लो यह 7 multiply with 50 minus 2 ठीक है अब हमें दिख रहा है कि 7 bracket से बाहर है दो नमबर अंदर देगे 50 minus 2 इट मिन्स के 7 इन दोनों numbers के साथ क्या है multiply है ठीक है और कोई बनावर जब बाहर common होता है multiply है तो इट मिन्स यहाँ पर कौन सी property होगी distributed property होगी देखिए अब इसको उपन किजिए 7 multiply with 7 की किसके साथ 50 के साथ अब sign जो भी दिया गए बीच में sign सेम रहेगा 7 multiply with 2 ठीक है अब यह याद रखा है कि यहाँ पर minus 2 नहीं कर देना है कह आप यह सोचो कि लास्ट क्या गया था 7 multiply with अब minus 2 नहीं कर देना यहाँ क्योंकि यहाँ पर एक ही sign दिया गया वही ठीक है और यह sign हमारा बार यहाँ आ चुका है minus 2 है ठीक है अब यह दोनों numbers को अलग अलग करेंगे ना तो यह 50 है और यह 2 ही है और sign यहाँ पर बीच में आ 350 है ठीक है then minus 14 अब इसको इसमें से minus करेंगे तो 10 में से 4 गे 6 4 है यहाँ 1 है तो 3 और यह 3 सेम रहेगा तो 336 हो जाएगा इसका answer ठीक है यह हमारे question number 5 का part F अब इसी तरह दिया गया पार्ट जी पार्ट जी में क्या कहता है इसमें direct दे दिया अब देखें इस तरह से दो number दिये गए हो तो first of all हम यह देखेंगे इन दोनों में से किस number को हम 10 के approach लिखेंगे approach 10 लिखेंगे यह तो बंड़ा है हमारा 20 के approach बंड़ा है और यह बंड़ा है 30 के approach ठीक है हम करके देख रहे हैं अगर हम इस 20 में इस से 3 करती हूं तब आएगा 70 और इसमें से अगर minus 1 करते हैं तब आता है यह जरूरी नहीं किस number को multiply करना easy रहता है 20 और 3 की multiply करेंगे वह easy रहेगा यह 30 की multiply करेंगे तो हो नहीं है हम किसको split करेंगे 29 को split करेंगे यह पर तो देखे कैसे करेंगे minus 17 सेम रहेगा इसके साथ कुछ रखाने नहीं करने क्योंकि हम सरफ एक नमबर को split करते हैं multiply it इस नमबर को कैसे लिख सकते हैं approach 10 से लिखना है तो इस नमबर को हम कैसे लिखेंगे 30 अब minus आयना चाहिए आना चाहिए हमारा क्या negative नमबर आना चाहिए और negative नमबर को आएगा जब हमारा बड़ा नमबर हो नेगिटिव होगा it means 30 जो हो आएगा negative और जो 1 हो आएगा positive ठीक है यह जाएगा it means कि इस नमबर को पड़ो या इस नमबर को पड़ो सेम है 17 multiply with minus 29 यह minus 30 plus 7 की बात है यानि कि 29 को हमने इस तरह से ब्रेक कर लिया रहे है समझाए बात ठीक है अब यह नमबर हमारे पास 17 क्या हो गया है इन दोनों के लिए कॉमा नमबर होगा और कॉमा नमबर होगा तो इतने सी कौन सी प्रोपर्टी यूज कर रहे है अब देखें इसको ओपन कीजिए ब्रेक को 17 multiply with अब मारे बात दो साइन दो इसको ब्रेक के रहे है सेम्टीन मल्टीप्लाइ विद माइनस 30 बीच में रेके ब्रेक दोनों नमर के बीच में साइन के है पलस तो पलस यह रखो इसको ठीक है इसको 17 के 30 के साथ माइनस 30 फिफ्टीव गाइस 13 17 थरीजा 51 ठीक है अब 10 है तो बन जीरो जाएगा अब देखें दोनों नमबर क्या है नमबर को उसके बाद आनकना है कि यह नेगेटिव है यह भी नेगेटिव है नेगेटिव नेगेटिव और बीच में मल्टिप्लाइगा साइन है मल्टिप्लाइगा साइन है तो नमबर क्या जाएगा अब कोई साइन है अब बीच में है पलस का साइन है ठीक है और आगे नमबर क्या है 17 मल्टिप्लाइविद वन लेकिन 17 क्या है माइनस का है माइनस 17 रहेगा ठीक है अब देखिए अब दो नुम्बर हम फिर से साथ में आ गए है तो इसमें ब्रेकर को ओपन करेंगे और दोनों साथ को एक करेंगे तो फाइफ हैंडर 10 पलस और माइनस प्रेकर को दो माइनस 17 तो इसमें से करें तो 493 एक सही है तो 3 10, 10 में से 1 9 & 4 ठीक है 493 सा ऐसे अब यह प्लस और पाइनस है तो यह का है बड़ा नुमर हमारा पोजिटीव है तो आंसर भी पॉजिटीव फिर रएगा ठीक है दिए अब हम करते है Q5 का लास्ट पार्ट है गैस पार्ट है अच तो देखिए अब दिखा है 57 ÷ बैधे माइनस 19 प्लस 57 अब हमें यहा पर भी दो पार्ट है बना लेते हैं इसके 57 की और कोई भी मुंट्प्लाय की नहीं है क्योंकि हमें यहां पर दोनों पार्ट में एक number common दिख रहा है क्या है वो भी 57 है तो हम यहांसे क्या करेंगे 57 को common लेते हैं यहांसे 57 को हमने common लिया यहां क्या बज़ गया है minus 1 जो आपको पता है जब एक negative है और एक positive को पहर कोमन लेने वाला नंबर तो हम positive नमर को भाहर लेते हैं तो यह positive आया है, लेकिन यहा है नेगيटीव नंबर दिया गया है तो minus 1 की multiply करेंगे गहां किसके साथ, 19 के साथ, यह भी negative है और यह भी negative है, नेगटीव, negative नंबर की multiply करते है, तो क्या आएगा अंदर? बज जाएगा 91 बज़ा 19 ठीक है अब इत्वे जो भी सहन दिया गया है पॉजिट्यू है अब 57 जाए कि हमने बाहर कोमन ले लिया है तो अंदर क्या बज गया है ठीक है अब देखे 57 ब्रेकट से बाहर है तो इसमींज कि वह मुल्टिप्लाइए है 19 पलस 1 20 गरेंगे 57 की मुल्टिप्लाइए करेंगे 20 के साथ लास्ट डिजिट 0 देगी 2 के साथ करेंगे तो 14 केरी 1 5 प्रेट पलस 1 11 तो 1140 यह हो जाए क्योंकि दोनों नूमबर पोजिटिव है तो पोजिटिव अनसर आगा तो यह हो जाएगा हमारा क्यूस्ट नूमबर एच ठीक है अगर आपको क्यूस्ट नहीं आता है तो प्लीज कमेंट किजी अगर आपको सेशन पसंद आता है तो लाइक किजी सेव किजी एंड सब्सक्राइब किजी थैंक यू सामच